अब यहां तक आही गए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और नीचे दिएगे बेल आइकन को जरूर दबाएं ताकि हर खबर सबसे पहले पहुचे आप तक करें नमिश्कार आपो लाइव तसवीरें देख रहे हर्याना के जिले यम्ना नगर से जहांपर आप सभी को बता दें किस अमय मौशूद है हम लोग यम्ना नगर के सिविल हस्पताल की मौर्चरी में आपको लाइव तस्विरी दिखाने का माध्हम बन रहे हैं आप सभी को बता दे एक नया मामला यम्ना नगर में सामने आता है यम्ना नगर की नंदा कलोनी जो की फरकपुर में पढ़ती है हमाँ पे संदित अवस्था में एक बुजुर्ग महिला और उनके बेटे का शव बरामद होता है मौके पर जो है यहाँ पर जो पुलिस के विभाग के अधिकारी है वो कारवाई करने के लिए आ चोके हर्याना के जिले यम्ना नगर से समय मौजूद है हर्याना के जिले यम्ना नगर से bajते हैं सितियों में जो है बॉड़ी मिलती आप सभी लाइफ तस्वीरे देख रहे हैं हर्याणा के जिले यम्रानगर से जहाँ पर इस समय मौझूद हम लोग मौर्चुरी के बाहर कि इस मामले पर लेकर आपाजी यहां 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 जो जो अच्छी नब्य साल पी और लड़का यही कोई 55 साल गा था जो दिमागी तोर से पैसे करेशाल था इनको ड़ड़ा उस पुचा दिया था अब देखो इंको पॉस्ट बाटम को सुझना कहां से मिली और कैसे मिली यह कंट्रोल द्वारा मिली थी जो मौल लवासी हैं उन्होंने कंट्रोल को सुच्छी कर गिया था यह कोई रातरीन मोह 10 बजे की बात है तो आसपास के लोगो जो मंहीं रह रहे हैं तो कि घृषी कि दूलों बन द्यासियों ने क्या बताया कि अधिक कर दो यह क हमें बैदेखों करने कि यही यह बदी लड़कीए इनकीड कि आपको पता चला और किस तरह आपको पता चला और किस तरह मोले वांसे को पता चला कि वो बिल्कुल मड़ चुके हैं या फिर वो है कि आपको फोना है यहां जिए उनकी देथ होगी है तो आप लोग उसी महले में रहते हैं तो सर किस तरह का सर मांसे क्यों से तनाव जो मम्मी थे उनके वो 90 साल की उमर थी काफी बुजूर्ग काफी बुजूर्ग थे जो चल पाती नहीं थे लैटनिंग बात्रूम बचा रहे अब लोग ही उनको दिया है हम सारे मारे जितने मेरे दोस्ता मेरे भाई हैं आपने हम सारे मिलके रोटिया कराव कर दबादी थे तो क्या करता था बेटा कुछ कर नहीं है तो बस बिला आप लोग भी उसे खाना दे लेंगा बस चारवान आर जार्दूर मिलकी राशन पाण तो आप सभी को दिखा दें आपी लाइफ तस्वीरे देख रहे हैं हर्याना के जिले यम्ना नगर से जहाँ पर आप सभी को बता रहे हैं कि किस तरह से जो मौके पर investigation के लोग है head constables है और साथी साथ जो inspector है वो मुझूद और मुझूदा कारवाई कर रहे हैं आप इस जो काने वाला केस जो है सामने आता है चोकाने वाला केस ये होता है कि एक बुजूर्ग माता है 90 साल के और उनका 55 से 54 वर्षी है जो लड़का है वो मानसिक रूप से घ्रस होता है एक महीने पहले नंदा कलोनी के निवासियों को कहीं सड़क पर मिलते और सड़क पर मिलने के बाद वो उने कमरा की राये पर दिला देते हैं, रोज उनके खाने पीने का ध्यान रखते हैं, रोज उनको खाने पीने का समान दिया जाता है और समान के साथ साथ एक दिन जब वो सामान नहीं लेने आते तो महले के वासी उनसे पूछते हैं कि वो कहां चले गए हैं लेकिन जब उनका कहीं नहीं पता चलता तो वो घर में मृत पाते हैं और इसकी सूचना पुलिस के सो नंबर कंट्रोल रूम पर दी जाते हैं और उसके बाद आनन्द फानन में फरक पुर्थाने की पुलिस वहाँ पर पहुचती और कारवाही करते हैं आप सभी सनुद्र वीडियो को शेयर जरूर कीज़ेगा इस समय मौझूद है हम लोग हर्याना के जिले यमना नगर की मौ सके और बच्चा जो उनका था वो मानसिक रूप से तनाव था परीजन अभी तक को पता नहीं चल पाया परीजन जो है उनका इतना उनसे लेना देना नहीं था आप सभी सनुद्र वीडियो को शेयर जरूर कीज़ेगा हमने आपसे बाचीत कराया पी अलाई तो स्वीरे दे प्रसाशनी के लोग कारवाई कर रहे हैं और कहीं न कहीं आप लभी को लाइफ वीडियो के माधम से दिखाने का प्रयास करें कि ऐसे मामले दिन-बदिन सामने आ रहे हैं जहापर लोग स्ट्रेस के पता अभी तक खुलासा नहीं हो पाया अंदर शर्व का जो है पोस्ट मा थे और क्या कारण जो है उनकी मृत्यू के रहे हैं लेकिन पुलिस ने जो है अग्रिम कारवाई शुरू कर दिया अगले की कारवाई के लिए जो है बता दिया जाएगा लेकिन अभी जो है शव ग्रह में उनका पोस्ट मार्टम चल रहा है अभी तक कोई डिटेल सामने नह रहे हैं हर्याना के जिले यमना नगर के मौर्चरी हाउस के बार से जहाँ पर आप सभी को दिखा रहे हैं कि मौके पर प्रसाशनी कदिकारी भी पहुच चुकी है प्रसाशनी कदिकारी के साथ-साथ जो है कारवाई करने का प्रयास भी किया जाय रहा है और आप सभी सिनु लोग जनता को सचेद कर सके समय आप लाइव तस्वीरे देख रहे हैं क्योंकि बताया जारें कोई परीजन इनके साथ नहीं था एक महीने पहले ही ये लोग जो है मुहलेवासियों को मिलने के बाद जो है उनको पता उनको नोंने कमरा किराये पर दिला दिया था कमरा दिलाने के साथ नमस्कार